जय हिंद दोस्तों, मैं जेपी चौधरी और आप देख रहे हैं YouTube channel service to saving guide. Service to saving guide में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं या फिर केंद्रीय कर्मचारी हैं तो क्या आपको पता है कि सरकारी कर्मचारी को, खास करके Central Government Employee को Minor departmental penalty यानी कि छोटी विभागीय सज़ा देने की प्रक्रिया क्या होती है? Rule 16 CCS CCA rule 1965 के तहत। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको मेजर departmental penalty के बारे में बताया है कि जो जो बड़ी विभागीय सज़ा या जिसे आप दंड कहते हैं उसे देने की प्रक्रिया क्या होती है, और इस वीडियो में मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, आपको बताने जा रहा हूँ कि rule 16 CCS CCA rule 1965 के तहत Minor departmental penalty देने की प्रक्रिया क्या होती है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जब किसी सरकारी कर्मचारी के खिलाफ यानी कि आपके खिलाफ जब किसी भी तरह के आरोप लगते हैं, खास करके किसी भी तरह के misconduct यानी कि दुराचार या फिर misbehaviour जिसे आप कह सकते हैं दुर्व्यवहार, इस तरह के आरोप लगते हैं तो इस केस में आप विभागीय सज़ा के हकदार होते हैं और यह निर्णय आपके डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के द्वारा लिया जाता है कि आप मेजर departmental penalty यानी कि बड़ी विभागीय सज़ा के हकदार हैं या फिर Minor departmental penalty यानी कि छोटी विभागीय सज़ा के हकदार हैं। तो आपके मन में प्रश्न जरूर उठ रहा होगा कि यह निर्णय कैसे लिया जाता है, इसके लिए क्राइटेरिया क्या है। तो आप समझ लीजिए कि जब आपके खिलाफ आरोप लगते हैं तो जो आपके डिसिप्लिनरी अथॉरिटी है, आरोप की गंभीरता को देखते हुए यानी कि जो सीरियसनेस होता है उसको देखते हुए यह निर्णय लेते हैं कि आपके खिलाफ major departmental proceeding rule 14 CCS CCA rule 1965 के तहत चलाया जाए या फिर minor departmental penalty proceeding rule 16 CCS CCA rule 1965 के तहत चलाया जाए। तो आपके आपके लिए यह भी समझना जरूरी है कि जो मेजर penalty proceeding चलाया जाता है सो अपराध की यानी कि आरोप की गंभीरता को देखते हुए डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को ये लगता है कि अगर आप आपके खिलाफ आरोप साबित हो जाता है, यानी कि जो आरोप आपके खिलाफ लगे हैं अगर वह साबित हो जाता है तो आप मेजर penalty के हकदार बन सकते हैं। और मेजर penalty में जैसे कि removal, dismissal, compulsory retirement, reduction in pay grade, ये शामिल है। यानी कि इस तरह के सज़ा के हकदार हो सकते हैं तो आपके खिलाफ departmental inquiry शुरू की जाती है रूल 14 के तहत। लेकिन लेकिन डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को ये लगता है कि जो आरोप आपके खिलाफ लगे हैं वो गंभीर नहीं है, यानी कि सीरियस नहीं है, और आरोप अगर आपके खिलाफ साबित हो भी जाता है तो आप मेजर penalty के हकदार नहीं होंगे, यानी कि आप माइनर departmental penalty के हकदार हो सकते हैं, यानी कि छोटी विभागीय सज़ा के हकदार हो सकते हैं। तो इस केस में आपके disciplinary authority rule 16 CCS CCA rule 1965 के तहत प्रक्रिया चलाती है, यानी कि proceeding चलाती है, और उसके बाद अगर आपके खिलाफ आरोप साबित होता है तो आपको Minor Penalty दी जाती है। तो आप ये भी समझ लीजिए कि Minor Penalty क्या है। इसमें जो शामिल है सेंसर शामिल है, विद होल्डिंग ऑफ प्रमोशन, यानी कि आपका प्रमोशन रोक दिया जाएगा, रिकवरी ऑफ पे होगा, या फिर विद होल्डिंग ऑफ इंक्रीमेंट, यानी कि आपका जो इंक्रीमेंट है, वेतन वृद्धि है, उसे रोका जा सकता है। तो मान लीजिए कि जो आपके खिलाफ आरोप लगे हैं वो गंभीर नहीं है और डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ये निर्णय लेते हैं कि आपके खिलाफ Minor Penalty proceeding चलाया जाए अंडर रूल 16। तो इसके लिए क्या प्रक्रिया होगा, तो अब मैं आपको आगे बताने जा रहा हूँ, यानी कि बैकग्राउंड अब आप समझ गए, अब मैं आपको आगे बताने जा रहा हूँ प्रक्रिया के बारे में। लेकिन आगे वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक बार आपसे रिक्वेस्ट है, आग्रह है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए देखते हैं कि इसके लिए प्रक्रिया क्या होता है। सबसे पहले देखिए कि जो अभी मैंने आपको बताया है कि सबसे पहले डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को ये डिसीजन लेना पड़ता है, निर्णय लेना पड़ता है कि Minor Penalty proceeding चलाया जाए, यानी कि आपके डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ने ये निर्णय लिया कि minor penalty departmental penalty proceeding चलाया जाए, यानी कि छोटी जो विभागीय सजा होती है उसकी प्रक्रिया को चलाया जाए रूल 16 के तहत। तो अब इसके बाद क्या होगा कि आपको chargesheet दिया जाएगा, यानी कि आपको chargesheet दिया जाता है जिसे आप कह सकते हैं Minor Penalty chargesheet. तो जब आपको Minor Penalty chargesheet दिया जाता है तो chargesheet में जो जनरली होता है, आप यहाँ स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
कि उसमें आपको सूचित किया जाता है राइटिंग में कि आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा, यानी कि आपके खिलाफ डिपार्टमेंटल एक्शन यानी कि विभागीय एक्शन, हम्म, लिया जाएगा और किस आधार पर लिया जाएगा, तो उसके लिए आपके खिलाफ क्या misconduct या misbehaviour का आरोप है, यानी कि दुराचार या दुर्व्यवहार का आरोप है, जिसके आधार पर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी आपके खिलाफ एक्शन लेना चाहती है, तो उसके बारे में आपको बताया जाता है chargesheet में, यानी कि आप पर जो आरोप लगे हैं, आप पर जो आरोप लगे हैं दुर्व्यवहार का, दुराचार का, उसके बारे में आपको chargesheet में बताया जाता है minor penalty chargesheet में, और आपको रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दिया जाता है, यानी कि आपको मौका दिया जाता है representation देने की, यानी कि आप पर जो आरोप लगे हैं उसके खिलाफ अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो आप राइटिंग में दे सकते हैं, जिसे representation कहते हैं। इसका मौका आपको दिया जाता है, यानी कि minor penalty देने से पहले आपको minor penalty chargesheet दिया जाता है, उसमें आपके खिलाफ जो आरोप लगे हैं उसके बारे में बताया जाता है और उसी में आपको मौका दिया जाता है, अगर आप अपने बचाव में कुछ कहना चाहते हैं तो आप लिखित में अपना बच-, बचाव डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के पास देते हैं, उनको सबमिट करते हैं। तो ये तो chargesheet का बात हो गया, यहाँ तक आ गया कि आपको मौका दिया गया। जब आपका representation मिलता है डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को, यानी कि जो आपने representation दिया है उस आरोप के खिलाफ जो लिखित में आपने दिया है, तो उसे पढ़ने के बाद, उसे समझने के बाद डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को लगता है कि इसके लिए अब inquiry करना ज़रूरी नहीं है। आपको मैं आगे बताने जा रहा हूँ कि minor penalty, जो departmental penalty proceeding होता है, तो क्या इस केस में मेजर पेनल्टी proceeding क्या चलाया जा सकता है, जैसा कि रूल 14 के तहत departmental inquiry कंडक्ट होता है, तो क्या वो minor penalty के केस में भी करवाना ज़रूरी होता है, इसे मैं आगे बताऊंगा। तो अब इसके लिए क्या होता है कि जब आप representation डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को देते हैं तो उसके बाद डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को ये लगता है कि आगे inquiry करवाने की ज़रूरत नहीं है। अब यानी कि इसके लिए inquiry का मतलब होता है कि इसके लिए IO अपॉइंट करने की ज़रूरत नहीं है, PO अपॉइंट करने की ज़रूरत नहीं है, जो कि रूल 14 के तहत होता है, यानी कि inquiry करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके लिए उनको रीजन रिकॉर्ड करना पड़ेगा, यानी कि रीजन लिखना पड़ेगा अपने ऑर्डर में कि inquiry की ज़रूरत नहीं है इस केस में। अब inquiry की जब ज़रूरत नहीं है और आपने जवाब दे दिया, अब उसको पढ़ने के बाद उनको निर्णय लेना है, तो अब ये निर्णय क्या लेते हैं कि अब यहाँ दो तरह का केस होता है। कुछ ऐसे केस होते हैं जिसमें UPSC यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का एडवाइस लेना जरूर ज़रूरी होता है पेनल्टी देने से पहले, यानी कि सलाह लेना ज़रूरी होता है। तो पहला केस मान लीजिए कि UPSC से एडवाइस लेने की ज़रूरत नहीं है, तो इस केस में जो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी है आपके representation मिलने के बाद वो आपको पेनल्टी दे सकते हैं, यानी कि इस केस में UPSC के एडवाइस की ज़रूरत नहीं है, तो आपको सीधे सीधे पेनल्टी दे सकती है अगर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को लगता है जो आप पर आरोप लगे हैं वो साबित होता है और या कि आपने जो representation दिया है उससे संतुष्ट नहीं होते हैं तो आपको कोई भी Minor Penalty दे सकती है। लेकिन जहां UPSC को कंसल्ट करना जरूरी होता है, यानी कि कुछ ऐसे केस होते हैं जिसमें UPSC से एडवाइस लेना जरूरी होता है पेनल्टी देने से पहले। तो अब दूसरा केस है कि फर्स्ट केस में देखा कि सीधे सीधे पेनल्टी दे सकते हैं और दूसरा केस है कि एडवाइस लेना जरूरी होता है। तो इस केस में जो आपने representation दिया है, आपने जो लिखित में representation दिया है Minor Penalty chargesheet के खिलाफ, जिसे आप कहते हैं रिप्लाई कर सकते हैं, जो आपने रिप्लाई दिया है तो उसको लेके और डिसिप्लिनरी अथॉरिटी अपना कमेंट, यानी कि उस पर कोई ऑब्जर्वेशन देना चाहते हैं, कोई कमेंट करना चाहते हैं, तो ये लेकर UPSC को भेज देते हैं सलाह के लिए। यानी कि आपका representation और डिस-, आपके डिसिप्लिनरी अथॉरिटी अपना कमेंट लेके वो UPSC को भेज देते हैं एडवाइस के लिए। जब एडवाइस के लिए चला जाता है तो उसके बाद जो UPSC से जो एडवाइस मिलता है, जो भी सलाह मिलता है, तो आपके डिसिप्लिनरी अथॉरिटी आपको उस एडवाइस की एक कॉपी देते हैं। यानी कि जो भी सलाह UPSC के द्वारा दी गई है उस सलाह की एक कॉपी, एडवाइस की एक कॉपी आपको दिया जाता है और उस पंद्रह दिन के अंदर में उसके खिलाफ आपसे representation मांगा जाता है। यानी कि जो एडवाइस आता है तो उसके खिलाफ फिर आपको मौका दिया जाता है कि पंद्रह दिन के अंदर जो UPSC ने सलाह दिया है उसके खिलाफ कुछ कहना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं, लिखित में कह सकते हैं। तो इसके लिए आपको पंद्रह दिन का टाइम दिया जाता है रूल सिक्सटीन वन डी के तहत। तो आपने जवाब दे दिया और जवाब देने के बाद अगर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी सेटिस्फाई नहीं होते हैं तो आपको जो Minor Penalty है, जो फर्स्ट से फोर्थ तक लिखा हुआ है रूल इलेवन में, तो म-, कोई भी Minor Penalty आपको दे सकती है। तो ये तो सीधे सीधे हुआ यहाँ पर कि लिखित आधार पर। लेकिन कुछ केस ऐसे भी होते हैं जहाँ इस तरह से सज़ा नहीं दी जा सकती है और उसके लिए फुल फ्लेज inquiry करवाना पड़ता है। तो अब मैं वहाँ से शुरू करता हूँ कि डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को लगा कि inquiry करवाना ज़रूरी नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे केस हो सकते हैं जहाँ डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को लगता है कि नहीं, inquiry करवाना ज़रूरी है। आपने जब representation दिया डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को, तो उनको लगता है कि नहीं और आगे की जांच जरूरी है। तो आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि ये जांच जरूरी क्यों होता है। यानी कि देखिए, जहां पर सिर्फ लिखित प्रमाण होते हैं यानी कि रिटर्न एविडेंस होते हैं, तो उसके आधार पर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी तो डिसाइड कर सकते हैं। लेकिन इमेजिन कीजिए कि कुछ केस में गवाह भी हो सकते हैं जहां ओरल inquiry होना जरूरी है, यानी कि उस गवाह से पूछताछ होना जरूरी है, यानी कि एग्जामिनेशन होना है, क्रॉस एग्जामिनेशन होना उस गवाह से जरूरी है फैक्ट फाइंडिंग के लिए। तो अब इस केस में सीधे सीधे representation के आधार पर नहीं दी जा सकती, इस केस में डिसिप्लिनरी अथॉरिटी को inquiry करवाना पड़ेगा, यानी कि जो फुल फ्लेज inquiry होता है, जैसा कि आप जानते हैं कि मेजर पेनल्टी केस में होता है जो रूल 14 के तहत करवाया जाता है, तो inquiry करवाना जरूरी होता है। और फिर दूसरा केस है, अब आप जानिए कि यहाँ तो बात हुई कि ओरल inquiry होना जरूरी है, गवाह है। अगर ये केस नहीं भी है और डिसिप्लिनरी अथॉरिटी पनिशमेंट देती है, यानी कि जो रिटर्न representation उनको मिला है और उसके आधार पर वो पनिशमेंट देना चाहती है, तो पनिशमेंट में उन्होंने क्या डिसाइड किया कि इंक्रीमेंट रोक दिया जाए, यानी कि जो आपके जो इंक्रीमेंट है उसे रोकने की फैसला लिया जाता है डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के द्वारा। और ये इंक्रीमेंट जो रोका जाता है इससे आपका पेंशन भी प्रभावित हो सकता है, यानी कि पेंशन में कमी हो सकती है इसके कारण जो इंक्रीमेंट रोका जाता है एज अ पनिशमेंट। तो अगर इस तरह का केस है तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि इसे मेजर पेनल्टी माना जाना चाहिए, क्योंकि इससे पूरा करियर प्रभावित होता है उस आदमी का, और इसके लिए फुल फ्लेज inquiry करवाना जरूरी है, जैसा कि मेजर पेनल्टी केस में होता है। समझ गए कि जब डिसिप्लिनरी अथॉरिटी अगर वहाँ ओरल inquiry नहीं भी होना है और ये डिसाइड करते हैं आपका इंक्रीमेंट रोकने की, और इंक्रीमेंट रोकने के कारण आपका पेंशन प्रभावित होता है, तो इस केस में inquiry करवाना जरूरी होता है, फुल फ्लेज inquiry करवाना जरूरी होता है। या दूसरा केस होता है कि डिसिप्लिनरी अथॉरिटी अगर ये डिसाइड करते हैं, तो यानी कि जो आपने representation दिया था उसे पढ़ने के बाद लगता है कि आपके इंक्रीमेंट तीन वर्ष से ज़्यादा समय के लिए रोका जाना चाहिए, उनका ये निर्णय होता है कि तीन वर्ष से ज़्यादा समय के लिए इंक्रीमेंट रोकना जरूरी है, ये सज़ा के हकदार हैं आप, तो इस केस में भी उनको inquiry करवाना पड़ेगा, यानी कि सीधे सीधे पनिशमेंट नहीं दे सकते, जैसा कि रूल 14 के केस में होता है, मेजर पेनल्टी के केस में होता है, उसी तरह से inquiry करवाना जरूरी होगा। तीसरा केस जो है कि अगर क्यूमुलेटिव इफेक्ट के साथ इंक्रीमेंट रोकना चाहते हैं, यानी कि क्यूमुलेटिव इफेक्ट के साथ होता है कि जो इंक्रीमेंट रोका जाता है वो आपको कभी नहीं मिलता है, यानी कि वो सदा सदा के लिए ख़त्म हो जाता है। तो अगर जैसा कि आपने देखा है तीन वर्ष से ज़्यादा के लिए इंक्रीमेंट रोकना चाहते हैं, सिर्फ क्यूमुलेटिव इफेक्ट के साथ नहीं, सिंपल नॉर्मल जो है विदहोल्ड करना चाहते हैं, लेकिन कि, किस कितने भी टाइम के लिए, यानी कि एक महीने एक साल के लिए हो, दो साल के लिए हो, अगर क्यूमुलेटिव इफेक्ट के साथ इंक्रीमेंट को काटना चाहते हैं, रोकना चाहते हैं, तो इस केस में भी inquiry करवाना ज़रूरी होगा। तो दोस्तों यहाँ यानी कि inquiry करवाना ज़रूरी होगा, यानी कि उसके लिए रूल 14 में जिस तरह से inquiry ऑफिसर होता है, आप डिफेंस असिस्टेंट रखने का आपके पास चांस होता है, प्रेजेंटिंग ऑफिसर होता है, गवाह को एग्जामिनेशन क्रॉस एग्जामिनेशन होता है, ये पूरी प्रक्रिया अपनाई जाती है जो कि रूल 14 के तहत होता है। और इसके बाद ही जो अभी मैंने आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड देखा है, ये तीनों में से कोई सज़ा देना चाहती है तो फुल फ्लेज inquiry होना ज़रूरी है। और एक केस तो आपने देखा है कि जहां गवाह को गवाह से ओरल inquiry होना ज़रूरी है, तो उस केस में भी फुल फ्लेज inquiry होना ज़रूरी होता है। अगर ये केस नहीं है तो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी सीधे सीधे आपको सज़ा दे सकती है जो representation आपने सबमिट किया है। तो दोस्तों यही है minor penalty proceeding, और इसी के अंत में आपको डिसिप्लिनरी अथॉरिटी minor penalty दे सकती है। यही पूरी प्रक्रिया है। तो दोस्तों मुझे पूरा विश्वास है कि आपके समझ में आ गया होगा पूरी प्रक्रिया। और एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप अंत तक देखें वीडियो को तो आप लाइक और शेयर इसे ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।